हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक क्लेकर है मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोन और वैसन मुक्ति तग्य हूं आज मैं आपसे बात करने वाला हूं शराप की नश्या एक सामाजिक अभिशाप हमारे समाज में हमारे कल्चर में हमारे देश में काफी सारे लोग ऐसे हैं कि जो सोशल रिंकिंग करते हैं मतलब कोई उत्सव है शादी है फिर धूल मट्टी है या कोई ऐसा मतलब बड़े-बड़े उत्सव है ट्यावार है उस समय या कोई पारिटियां है कॉण्फरेंसे से तुह हैं सोशल रिंकिंग करते हैं है मिटिंग और सोशल इंगिंग ये नॉर्मल बाना जाता है भूप उल्टा है कि कभी कोई आप सोशल इंगि नहीं करते हो तो आप के ऊपर पाकी लोग भिढ़ जाएंगे तो ऐसे सोशल इंगिंग करने वाले मतलब हपते में एक दो बार लेनेवाले जो लोग है वह व्यक् कर आइसे जगह पर खड़ा है कि वह कभी भी शराबी बन सकता है। कि शरावी मतलब क्या। शराबी मतलब हमारा थेनन दिन जीवन जो है वह जीवन जिने के लिए बहुत जादा मात्रा में शराब की जरुत होना। उसके सिवाय हम जिना जी नहीं सकेंगे, काम ही नहीं कर सकेंगे, दिमाग चले गा हिने, शराव लिए भिना हम काम शुरूर नहीं कर सकते, उसको बोलते हैं शरावी, शरावी लोगों का आयूमान जो रहता है इस शमान, वो 10 से 15 साल से बागी लोगों से कम होता है, वो बहुत कुशी यह बहुत कॉमनली दिखाई जाता है शराप पिने से चिड़ चिड़ा पनाना घुसा करना फिर जो बारिक मोटर सिम्टम रहते न मतलब जो मोटर एक्टिविटी रहती है ऐसे छोड़े काम करना ऐसा बराबर लिखनाता नहीं जमेगा राइटिंग जमेगा न उनको इमोशनली वह अंस्टेबल हो जाते हैं शराप पिने के बाद में उनका जो रहता है निकल जाता है और फिर ज्यादा बाते करना चलू करेगा यह फिर कुछ लोग शराप पिके एकदम डाउन हो जाते और कम बाते करते एं कम से कम आठ से दस लाख लोग हमारे देश में हर साल शराब की होज़े से मरते हैं और कम से कम उत्ते आठ से दस लाख लोगों को एक्सिडेंट में शराब की वज़े से एक्सिडेंट में उनको कुछ ना कुछ बीमारी होती मतलब जखम होती है या उनको कुछ मार लगती है ए के वज़ा से नुझको बी मारी हो जाती है हाठ डेशिजन्स लब्रवरिकरा ता में इसके बाद में श्राप की वज़ा से होने वाली वैमारियां का تीसरा नमबर लगता है श्राप की वज़ा से काफी सारे मैन अवर्स मतलब घंटे बहुत सारे घंटे बरबाद होते क्यों काम नहीं कर सकता बहुत जादा शराब पिया दुसरे दिन चुट्टी ले लेगा कॉलेज स्कूल्स में बच्चे जाएंगे यदि वो शराब पिता होंगा तो लोग काम पे जाएंगे ने काम नहीं कर सकेंगे और स्ट्टूपर्स हो जाएंगे इसका मतलब कि अभी हल्चल कम हो जाएंगी बहुत सारी नीन लेंगे बहुत जादा ऐसा दरद भरा ऐसा दबाय उसको नो तो वह रहां करेंगा शिर्फ बाकि उसको दरद भी कम लगता है और कभी-कभी बेयोशी भी आगो नहीं दिन पी तो इसंप होना बेचेनी होना ऐसा चिरूड्य हो रहा है कभी कभी कुछ लोगों तो भाहर जाते शराब पीते हैं वाहर मुझी नहीं होता नहीं है कि इसको अधिसय दिन गरता घ्र गरमे वो त हॹाई है जाना वो QU ब्लैकोट गोलते हो जो शराब है उनको बहुत जादा दिन तक शराब पीने के वज़क नशाः करने के वज़़े से फिर भरह मोना शुरू हो जाता है है आखों का ब्रहाम का ब्रहु आख और कान चमडी का ब्रहा या फिर विचारों का भरहं शक किले बन जाते और उन्हें पत्नी के उपर शक करेंगे, लोगों के उपर शक करेंगे, ऐसा बोला जाता है कि उनको अलकोहल इंक्रीज़ेद डिजायर, बट टेक्स अवे दो परफॉर्मंस, मतलब उनको सेक्स करने की इच्छा बहुत जादा हो जाती है, मगर वो सेक्स कर नहीं सकते, और इ तो यासा भी होता है, तो इसका इलाज क्या है, इसका इलाज है कि यह लोगं बहुत जादा आएदी, बहुत जादा gonos, उसको हां पितल करने के बाद में उनको अच्छी सारी नीम होने के लिए के दवाएं, फिर निूट्रिश्यस इंजेक्शंस, रितामिन के इनई कि तो उसकी दवायां, उसको गेना ज़रूरी होता है you अब अब बहुत साल से ही वह पी रहा है तो वह अपना काम खुद हो नए कर सकता ़ड़ा बात में बतलां वह काम नहीं कर सकेगा तो वह कने गलते हमारे होस्पिडले में उनको एडमिट करते एक मैने से जेके 3 मेने तक एडमेट करते हैं बने कोई को कुछ नुध Totally इसके बाद सम्झाता हो तो इसको खाने लालेू पड़ जाते हैं तो फ। बहुत सारा करजा रहता है कमाई नहीं रहती है नहीं रहता है कर yeyim guard उसके लिएमिली का मतलब मानसुप चार मानसुब चार और करना साइको थेरपी करना फैमिली के साइको थेरपी करना ताकि वह फिर से वह शराबी ना बन जाए तो वह हम इलाज करते हैं हमको इतना याद रखना है कि शराबी एक बार है तो वह जिंदगी वर शराबी है जैसा एक बार आपको डाइबेटीस हो गया समझ जाना कि वह जि लोग जम्हा जाते हैं जिनको शराब छुड़ने की इच्छा है या जोने शराब छुड़ी हुई है उनका एक समौह रहता है गुरूप रहता है नहीं गुरूप साइको ठेपी होती है एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और एक दूसरे को शराब से दूर रहने के लिए मदद करते हैं घर के लोगों को मुझे इतना ही बोलना है कि उनको सपोर्ट करो उनके उपर भहम मत करो वह नहीं तुमने लिया होगा आज लिया होगा ऐसा उनको भेहन नहीं करना आर्थिक सितिये खराब हो चकी है तो सब लोगों ने मिलकिव सुदारने की कोशिश करना है और एक नया जीवन में चालू कर सकता है पर और बढर और खुषिंद्व शूरू करेंगा शराब लेना इसके लिए हरदम सा तरह भाझा ज़रूरी है कि आपके संपर्क में काभी सारे लोग होंगे जिनको शराब की लद लगी होंगी शराफ चुट्टी नहीं होंगी उनको जरूरी विडियो बतायेंगा मा मतलब ब मेंगे जो भी शराब यह उनको काम में आएंगा और वो इलाज कर सकेंगे अपना जीवन अच्छा कर सकेंगे हमारा तो उद्देश यह हमारा तो विजन यह है कि वही कि मेंटल हेल पर ऑल सब के लिए मानसिक आस्थ मांस्य आतुब करना और सब एडिक्शन फ्री इंडिया करना मतलब वेसन मुक्त भारत यहां मारा सपना है आप भी उसमें हाथ बार लगाएगा लोगों को यह शेर करो सब्सक्राइब करो थैंक यू बेरी मिल्च